जय हिंद friend, job search YouTube channel में आपका स्वागत है। आज इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं एक और आर्मी ग्रुप सी के ज्वाइनिंग लेटर के बारे में, जो कि आपकी वैकेंसीज आउट की गई थी इन्फेंट्री स्कूल की तरफ से, जिसमें कुछ दिन पहले ही आपका मैंने कंप्लीट रिजल्ट की लिस्ट आपको दिखाई थी। वहाँ का ज्वाइनिंग लेटर भी आपके जारी हो चुके हैं। तो जो भी कैंडिडेट हैं जिनका भी सिलेक्शन हुआ था उनके ज्वाइनिंग लेटर आ चुके हैं। उनके आपकी जो डेट है वो दी गई है कंप्लीट की कितने तारीख को उनको बुलाया गया है, कंप्लीट जानकारी अभी चेक कर लेते हैं क्या क्या उसका आपका रहने वाला है, आपकी ज्वाइनिंग से संबंधित क्या क्या क्वालिफिकेशन के साथ साथ आपके क्या क्या डॉक्यूमेंट और मांगे गए हैं। और साथ में ही जो भी कैंडिडेट अभी तक फॉर्म अप्लाई स्टार्ट नहीं किए हैं, जिन्होंने भी अप्लाई नहीं करते हैं, उन कैंडिडेट को बताना चाहूँगा कि जो भी किसी भी जॉब को पाने के लिए आप अप्लीकेशन फॉर्म भरना बहुत ही ज़रूरी है, तैयारी करना बहुत ही ज़रूरी है, तभी आपका सिलेक्शन हो सकेगा। स्क्रीन पे आप ये देख सकते हैं, आपको स्क्रीन पे दिखाई दे रहा है इन्फेंट्री स्कूल महू की तरफ से ये ज्वाइनिंग लेटर जारी किया गया है, जिसमें आप देख सकते हैं 4 मई को ही ये सिग्नेचर किया हुआ ज्वाइनिंग लेटर आपको दिखाई दे रहा है। इसमें आप देख सकते हैं सिविलियन रिक्रूटमेंट डायरेक्ट रिक्रूटमेंट 2022 की तरफ से ये वैकेंसीज आउट की गई थी। इसमें सबसे बड़ा धोखा कैंडिडेट के साथ हुआ कुक के कैंडिडेट, जो कि कुक का वैकेंसीज को कैंसिल कर दिया गया, जो कि सबसे ज़्यादा वैकेंसीज आपकी आउट की गई थी। 31 पोस्ट पे वैकेंसीज आउट की गई थी, उनको वैकेंसीज को कंप्लीट कैंसिल कर दिया गया था, उनका रिजल्ट जारी नहीं किया गया था। बाकी सभी ट्रेड्स पे आपका ज्वाइनिंग लेटर जारी हो चुके हैं। आवेदन पत्र दिनांक 18 जुलाई के अनुसार सीधी भर्ती 2022 में आपका एलडीसी पद हेतु ओबीसी श्रेणी में आवेदन किया गया था। इनके द्वारा ओबीसी श्रेणी में इनका सिलेक्शन हो चुका है, जिसमें लिखित परीक्षा इनकी 16 अक्टूबर को कराई गई थी और परीक्षा परिणाम आपके 25 अप्रैल को जारी किए गए थे। 25 अप्रैल के बाद में 4 मई को इनके ज्वाइनिंग लेटर वहां से जारी कर दिए गए हैं। आप देख सकते हैं इसमें मूल दस्तावेज में सत्यापन के लिए आवश्यक चीज़ें इसमें साथ में दी गई हैं। टेंथ की या ट्वेल्थ की मार्कशीट इनको साथ में ओरिजिनल लेके जानी है, साथ में ओबीसी सर्टिफिकेट इनको लेके जाना है। ये दो चीज़ें आपको लेके जानी है, बाकी की किसी भी प्रकार की कोई भी चीज़ आपसे नहीं मांगी गई है। फिलहाल आपके सत्यापन के लिए ये डॉक्यूमेंट आपके भेजे जाएंगे। आपके जो भी टेंथ और ट्वेल्थ की मार्कशीट है वो आपकी स्कूल में जहाँ से आपने आपने टेंथ पास किया है और ट्वेल्थ पास किया है वहाँ के स्कूल के लिए वेरिफिकेशन के लिए सेंड की जाएंगी। इसके अलावा आपकी ओबीसी सर्टिफिकेट है वो आपकी जो भी आपकी तहसील में सेंड किया जाएगा, वहाँ से जितना जल्दी आप वेरिफिकेशन करवा कर सेंड करेंगे वापस यहाँ पे ऑफिस में, मतलब आपकी जो भी इन्फेंट्री स्कूल में, तो उतना ही जल्दी आपको ज्वाइनिंग मिलेगा। तो जो भी कैंडिडेट हैं जिनका भी ज्वाइनिंग आया है वो कैंडिडेट जल्दी से जल्दी अपने जो भी डॉक्यूमेंट हैं वहाँ लेकर पहुँच सकते हैं। इसमें आपका टाइमिंग दिया गया है, आप देख सकते हैं। सलाह दी जाती है कि उपरोक्त।
जो भी कैंडिडेट यदि किसी भी प्रकार के दस्तावेज उनके पास नहीं मिलते हैं या आपकी ओबीसी सर्टिफिकेट नहीं मिलता है या त्रुटि मिलती है उनमें से, तो आपको इस पद के लिए अयोग्य घोषित किया जाएगा। तो इसमें कंप्लीट आप देख सकते हैं। बाकी के सभी कैंडिडेट के पास सही डॉक्यूमेंट है, कोई भी प्रॉब्लम नहीं आने वाली है। ये डॉक्यूमेंट कंप्लीट आपके वेरिफिकेशन होने के बाद में पुलिस वेरिफिकेशन है वो भी आपका नज़दीकी पुलिस थाने में आपका जाने वाला है, वहीं से आपका जो भी वेरिफिकेशन होने वाला है। ये कंप्लीट वेरिफिकेशन होने के बाद में आपका ज्वाइनिंग लेटर जारी किया जाएगा। ज्वाइनिंग लेटर के पहले आपका आपका जो भी मेडिकल होगा या तो महू इन्फेंट्री स्कूल जो आपके पास में आपका सिविल अस्पताल है वहाँ पे आपका महू में आपका होने वाला है। दूसरा आपका ऑप्शन दिया जाएगा कि आप अपने भी पास के जो भी सिविल अस्पताल है उसमें भी आप अपना जो भी मेडिकल है वो बनवा कर ला सकते हैं। ये दोनों ऑप्शन आपको मिलने वाले हैं। पिछले कुछ कैंडिडेट जिनका ज्वाइनिंग हुआ है, पिछले साल की रिक्रूटमेंट निकली थी, उनका भी यही ऑप्शन मिला था। बाकी ये सभी ने लगभग कैंडिडेट ने अपना ज्वाइनिंग लेटर जो वहाँ पर पहुँचा था उन्हीं के साथ अपना जो भी सिविल अस्पताल है, नज़दीकी सिविल अस्पताल जो भी आपका डिस्ट्रिक्ट का, उसमें से उन्होंने डॉक्यूमेंट के साथ मेडिकल बनवा के लेके आए थे। तो जो भी कैंडिडेट है ज्वाइनिंग से पहले आपका मेडिकल भी होगा। मेडिकल बिल्कुल नॉर्मल होगा। मेडिकल में आपकी सभी आई चेकअप होगा तो चेकअप आई चेकअप में आपकी सिक्स बाई सिक्स है या सिक्स बाई नाइन है तो भी आपका चलेगा, कोई दिक्कत नहीं आने वाली है। कोई भी आपका यदि चश्मा वगैरह आपका लगा है तो भी कोई दिक्कत नहीं आने वाली है। बाकी की यूरिन टेस्ट है, ब्लड टेस्ट है, उसके बाद में आपका एक्सरे है और ये नॉर्मल चीज़ें बीपी, हाइट, चेस्ट, वेट, ये सभी चीज़ें आपकी चेक की जाएंगी। नॉर्मल आपका लगभग जो भी फील्ड एरिया के लिए नहीं, आपका पीस एरिया के लिए आप बिल्कुल फिट माना जाएंगे। लगभग कोई भी कैंडिडेट जब तक कोई बड़ी बीमारी नहीं होती है तब तक नहीं निकाला जाता कोई भी मेडिकल में। तो ये पूरी जानकारी आपको दी जाती है मेडिकल के संबंधित। बाकी के पुराने वीडियो भी हमारे देख सकते हैं, इन्फेंट्री स्कूल के पुराने वीडियो भी बहुत सारे मेरे आप चेक करेंगे तो आपको मेडिकल से संबंधित एंड ज्वाइनिंग से संबंधित कंप्लीट जानकारी आपको वहाँ पे मिल जाती है। पुराने वीडियो आपके 2021 की वैकेंसी जो आउट की गई थी उनके सभी के वीडियो आपको कंप्लीट बनाए गए हैं। मेडिकल से संबंधित हो चाहे आपकी ज्वाइनिंग से संबंधित सभी वीडियो आप चेक कर सकते हैं। और जो भी कैंडिडेट हैं इससे संबंधित अदर किसी के प्रकार की क्यूरी आपकी है तो आप कैंडिडेट टेलीग्राम ग्रुप पर पर्सनल मैसेज करके भी मुझे पूछ सकते हैं। जिनका भी ज्वाइनिंग लेटर आया एक बार कमेंट बॉक्स में जरूर कमेंट करें। यहाँ पे आप स्टाम्प देख सकते हैं, यहाँ राम स्टैम्प आपकी लगी हुई है। जो भी ज्वाइनिंग लेटर आया उनके अलग अलग डेट आपको बुलाया गया है जो भी डॉक्यूमेंट के लिए, और डॉक्यूमेंट सही टाइम पर आपको पहुँचना है। यदि नहीं पहुँचते हैं तो आपको आपका रद्द कर दिया जाएगा, जो जो आपकी उम्मीदवारी है वो आपकी रद्द कर दी जाएगी। तो जो भी कैंडिडेट हैं दिए गए टाइम पर सही डॉक्यूमेंट के साथ आप पहुंचें और आपका ज्वाइनिंग आपका जल्दी आपका जिसके वेरिफिकेशन करवाने की पूरी प्रक्रिया आप करेंगे तो जल्दी आपका ज्वाइनिंग हो जाएगा। तो।